नमस्कार भैया।
नमस्कार भाई।
और क्या हाल चाल है?
ठीक है भैया।
ये सरसों जो लगा रखे हैं भैया, एक कितने लगाए हैं आप सरसों?
हाँ। एक बीघा।
एक बीघा है। कौन सी सरसों है भैया ये?
पैंतालीस दस छियालीस पायनियर।
पैंतालीस पायनियर की पैंतालीस या छियालीस। इसके बाद हम आपका जानना चाहेंगे कि आपका नाम क्या है भैया?
हमारा नाम मुखिया यादव है।
मुखिया यादव। किस गांव से हैं?
ललई खेड़ा से।
ये मैं आया था आज यहाँ निवादा में, जो कि लखनऊ में,
हरदोई।
लखनऊ और हरदोई के बॉर्डर पर पड़ता है किसान भाइयों। मैं आपको बताना चाहता हूँ इनको हम आ, ये जो है सरसों की फसल हमने देखी, बहुत अच्छी लगी हुई थी किसान भाइयों। तो हमने कहा थोड़ा सा जानकारी किसान भाई से लेते हैं। इनका भैया का नाम मुखिया यादव है और ये ललई ललई खेड़ा गांव से हैं। तो आपसे इनसे कुछ जानकारी हम चाहते हैं किसान भाइयों। इनके द्वारा आप इनके द्वारा मैं आपको कुछ सरसों के बारे में अच्छी जो प्रजाति है, पैदावार क्या है, जिसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या है, इसके बारे में आपको ये भैया बताएंगे। सर्वप्रथम आपसे जानना चाहेंगे ये कितना लगा हुआ भैया?
एक बीघा।
एक बीघा। इनका कहना है कि ये एक बीघा सरसों लगा रखे हैं। भैया ये कौन सी वैरायटी है?
ये पैंतालीस दस छियालीस पायनियर का।
किसान भाइयों ये पैंतालीस या छियालीस जो पायनियर कंपनी की प्रजाति है सरसों की, काली सरसों की, क्या आपसे हम जानना चाहेंगे कि आपने इसमें क्या खासियत देखी इस समय जो तैयार फसल है?
इसमें जो है कल्ले बढ़िया हो रहे हैं। हुए थे हाँ।
अच्छा, कल्ले बढ़िया हो रहे हैं, खाद बढ़िया हुई यानी फुटाव कल्ले का बढ़िया है, छीमी वगैरह कैसी है?
खाद बढ़िया हुई है। और जो है और छिया भी बेहतरीन है।
छिया भी बेहतरीन है।
हाँ।
कौन सी खाद डाल रखे हैं भैया आप?
डी इसमें पड़ी हुई है एक बस एक बोरी बस और कुछ नहीं भैया।
बस, और उसके अलावा जैसे सल्फर, कैल्शियम, मैग्नीशियम या यूरिया वगैरह कुछ?
कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं पड़ा।
किसान भाइयों इनका कहना है कि इन इन्होंने जो पायनियर की पैंतालीस या छियालीस वैरायटी है भाइयों, इन्होंने इसमें कुछ नहीं डाला है और आप इससे संतुष्ट हैं भैया?
जी भैया।
पैदावार आपको उम्मीद है कि अच्छी मिलेगी?
जी।
किसान भाइयों इनका कहना है कि इसमें और कोई रोग बीमारी वगैरह कोई कोई रोग बीमारी नहीं, माहू वगैरह का कोई प्रकोप, उड़ने वाले कोई कीड़े जैसे तितली वगैरह, गुजिया वगैरह?
कुछ भी नहीं, कोई भी नहीं, कुछ नहीं, इसमें कुछ लगा ही नहीं, कुछ भी नहीं लगा।
किसान भाइयों इनको इनका कहना है कि इन्होंने इस जो पैंतालीस या छियालीस पायनियर कंपनी की जो वैरायटी है काली सरसों की, किसान भाइयों इसमें इन्होंने कुछ खाद ज़्यादा विशेष नहीं डाली है। एक बोरी डीएपी डाली है इन्होंने, ना इसमें सल्फर डाला है, ना पोटाश डाला है, ना अन्य कोई पोषक तत्व डाला है, ना इनके पौधों में कोई रोग बीमारी लगी है और ना ही जो कि मतलब इसमें कोई कीड़े का प्रकोप है। किसान भाइयों आप देख सकते हैं जैसा कि ये फसल तैयार हो रही है। आप इसके जो छीमियाँ देख सकते हैं, इसमें फूल लगभग लगभग झड़ चुके हैं। और किसान भाइयों ये जो है आप देख सकते हैं कि पौधे भी काफ़ी हद तक स्वस्थ हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है किसान भाइयों। और मैं आप सभी किसान भाइयों को जानकारी देना चाहता हूं कि यदि आप सरसों की खेती व्यापारिक रूप से करते हैं, यदि व्यापारिक रूप यदि आप इसकी खेती व्यापारिक रूप से नहीं भी करते हैं, आप घर के घरेलू उपयोग के लिए सरसों बो रहे हैं तो किसान भाइयों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप पायनियर कंपनी का पैंतालीस एस छियालीस, उसके बाद में पैंतालीस एस बयालीस, पैंतालीस एस पैंतीस, उसके बाद में किसान भाइयों कुछ अन्य कंपनियों की जैसे बायर कंपनी का बावन इक्यावन, बावन बाईस सरसों, और यदि आप पीली सरसों लगाना चाहते हैं तो आप महको कंपनी का उल्लास के नाम से जो आती है उसे लगा सकते हैं किसान भाइयों। जैसा कि आप देख पा रहे हैं किसान भाइयों, बहुत ही अच्छा और बहुत ही भैया आप इसमें सबसे ख़ास बात क्या चीज़ देखते हैं जिससे आप संतुष्ट हैं?
इससे जो है इसकी फली देख करके जो है इसमें जो छिया जो कटी है बहुत बेहतरीन कटी हुई है।
अच्छा, बहुत बेहतरीन है और फसल होने की अच्छी उम्मीद है, कोई रोग बीमारी वगैरह का कोई प्रकोप नहीं रहा और कीटनाशक कोई कीड़ा वगैरह कुछ कुछ भी नहीं लगा, माहू वगैरह का कोई प्रकोप।
हाँ फ़सल अच्छी होने की उम्मीद है इसमें। कोई कोई प्रकोप नहीं लगा। कुछ भी नहीं लगा। कोई कुछ भी नहीं।
किसान भाइयों आपसे मैं निवेदन और बताना भी चाहता हूं किसान भाइयों की यदि आपके सरसों की खेती करते हैं तो पायनियर की जो वैरायटियाँ जो प्रजातियाँ हमने बताई हैं ये बहुत ही अच्छी हैं। एक बीघे में आपने इसको कितने ग्राम डाला था भैया आपने?
पाँच सौ ग्राम।
500 ग्राम। किसान भाइयों इसकी बीज दर जो है एक आधा किलो प्रति बीघा, यानी कि एकड़ से यहाँ जो पक्का आप ये जिस क्षेत्र में हम हैं ये यहाँ पर पक्का बीघा चलता है, कच्चा भी बीघा चलता है, तो आवश्यकता अनुसार पैकेटों पर लिखा रहता है। लगभग जो आपकी उचित दर मात्रा होती है वो पैकेट के पीछे लिखी होती है किसान भाइयों, आप देख करके उसके बाद में उसका जो बुआई कीजिए। किसान भाइयों मैं आपको जानकारी और भी देना चाहता हूं कि काली सरसों में कुछ हल्की प्रजातियां आती हैं, जैसे आप नॉर्मल जो खेती कर सकते हैं, जो किसान भाई महंगी बीज दर जो है इसकी जो महंगे बीज हैं, इसके अलावा सस्ते वाले बीज भी, जैसे कि आप बाबा सीड्स फार्म का जो कि बरना के नाम से आती है, 1008 के नाम से इसकी वैरायटी आती है काली सरसों की, इसे आप बो सकते हैं किसान भाइयों। यदि आप सक्षम हैं तो इन वैरायटियों का उपयोग, जैसे बायर की जो वैरायटियां हैं, प्रजातियां हैं सरसों की, काली सरसों की, और जो पायनियर की वैरायटियां काली सरसों की, किसान भाइयों आप इसका उपयोग करें। इसमें रोग बीमारी लगने का बहुत कम चांस होता है, जैसा कि किसान भाई ने हमारे बताया भैया ने, और इसमें किसी कीड़े का प्रकोप नहीं हो पा रहा है किसान भाइयों होता है, और ये इसके कल्ले के फुटाव से, छीमी से बहुत ही संतुष्ट हैं किसान भाइयों। आपको मैं बताना चाहता हूं कि यदि आपको हमारे द्वारा दी गई मेरे चैनल के माध्यम से जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, और किसानों में आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो हमारे किसान भाई हैं जिनको आप अज्ञानतावश आप दुकानदारों के या किसी भी कारण आप गलत बीज पा जाते हैं, जिनकी पैदावार कम है, रोग बीमारी ज़्यादा लगती हैं, तो किसान भाइयों इन सभी समस्याओं का निदान इस चैनल के माध्यम से मेरे द्वारा मिलता रहेगा। किसान भाइयों मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद किसान भाइयों।